तो दोस्तो आप भी परिशान हो इन Airtail और Jio की behavior से क्योंकि दोस्तो इन्होंने काम ही ऐसा किया है मतलब इन्होंने अपना rate बढ़ा कर अपना उकाद दिखा दिया तो चलिए दोस्तो इन सब बातों में अपना time बरबाद ना करते हुए सीधा topic पे आते हैं और बताते हैं कि आप अपने number को BSNL में port कैसे कर सकते हो पूरा full process बताने वाले हैं एक एक चीज detail बन बताएंगे दोस्तो क्योंकि अगर सही जानकारी ना होने की वज़े से कई बार आप नुकसान में चले जाते हो और बाद में आपको फिर पच्तावा होता है तो वीडियो को पूरा देख दोस्तों बात करते हैं BSNL में port करने के process का जिसमें सबसे पहले आता है दोस्तों document अधार कार्ट पैंड का यह लगता है वो किसका लगता है तो दोस्तों simple सा अधार कार्ट से यह sim port हो जाता है और जो पहले से जिनके नाम पे sim है मतलब मान लिया यह मेरा जियो का sim हम अभी चला रहे हैं इसको हमको port करना है BSNL में तो इससे कोई भी मतलब नहीं है दोस्तों कि अभी किसके नाम पे है अब आप किसके नाम से करवाना चाहते हो वो matter करता है मतलब पहले से किसी के भी नाम पे हो उससे कोई भी दिक्कत नहीं है अब आप किसके नाम पे new same लोगे अगर यह आपके पापा का नंबर है तो जरूरी नहीं है कि यह आपके पापा ही आएंगे तो पोट होगा आपके नाम से भी यह पोट हो जाएगा और इससे यह फायदा होता है कि अपने किसी फैमिली के नाम से सीम चला रखा है बहुत दिन से तो यह आपका नाम से भी हो जा अब दोस्तों जो document देना होता है वो अधार काड़ी देना ज्यादा बढ़िया है क्योंकि वो सबसे आसान हो सबसे जल्दी हो जाता है दोस्तों उसमें आपको अधार नमबर लगता है और आपका फिंगर लगता है मतलब आपके नाम से अगर सिम पोट करवाना है तो आपको वहाँ पे जाना पड़ेगा आपका एक फोटो लिया जाएगा लाइव फोटो और आपका फिंगर भी लिया जाएगा दोस्तों बायोमेटिक सिस्टम से और आपका अधार नंबर वहाँ पे डाल कर आपके नाम से सिम को एक्टिवेट कर दिया जाता है अब बात करते हैं दोस्तों कि टाइम कितना लगता है सिम चालू होने में तो दोस्तों अगर आप माल लिया बिहार से हो या जारखंड से हो और बिहार या जारखंड में ही पोट करवा रहे हो तो फिर आपको तीन वर्किंग डे लगेगा दोस्तों मतलब कि आपके एरिये में जहां से आपने सिम लिया है वहीं से आप पोट करवा रहे हो उसी स्टेट से कहीं अधर से नहीं तो आपका तीन वर्किंग डे में स्टार्ट हो जा जाता है अगर आप बिहार से हो और आप कलकता में जाकर या फिर जारखन में जाकर इसको पोट करवाओगे तो साथ दिन का टाइमिंग लेता है दोस्तों लेकिन पांच-छे दिन में भी हो जाता है तो आपको यह भी कंफ्यूजन क्लियर हो गया कि तीन दिन टाइम लगी जा जैसे कि आपने इसको आज पोट करवाया तो तीन दिन लगता है चालू होने में तो तीन दिन तक यह वाला सिम चालू ही रहेगा जैसे ही तीन दिन होगा दोस्तों इसका नेटवर्क चला जाएगा खुद बखुद और जो पीएसनल में आपने पोट करवाईएगा तो आपका पहले था वो अभी भी रहेगा बस आपका कंपनी सिर्फ चेंज हो जागा एयर टेल या फिर जियो से बीएसनेल में कनवर्ट हो जाता है कनवर्ट होने के बाद आपका ये सिम एकदम फालतू हो जागा दोस्तों इसमें ना तो टावार आएगा और नाहीं कुछ दोस्तों क्योंकि ये नंबर जब बंध हो जागा इसमें से टावर जब चला जाएगा तो वो नंबर भी आपका चला जाएगा दोस्तों पूरा तरह से ये बेकार हो जाता है ये पुराना वाला सिम इसको आपको फेकना पड़ता है तो आपके ये सिम में अगर पुराना न आते हो तो क्या होगा तो दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं है इसके लिए टाइमिंग रखा गया है जो कि है 90 दिन मतलब आपने आज नियू सिम लिया तो ऐसा नहीं है कि आप 10 दिन 15 दिन बाद आप इसको पोट करवा पाओगे ऐसा कोई भी नियम नहीं है आपको इसके लिए 90 दिन वेट करना होगा दोस्तों 90 दिन पुराना कस्टमर आप हो जाओगे तभी आप किसी मोबाइल में पोट करवा सकते हो किसी सिम में जा सकते हो जैसे कि अभी आप अपने पुराने नंबर को जीओ वाला नंबर को BSNL में पोट करवा लेते हो और किसी वज़ा से आपको पसंद नहीं आता है तो फिर आप चाहते हो कि मैं फिर्व से जीओ में चला जाओं तो ऐसा नहीं हो सकता आपको इसके लिए 90 दिन वेट करना होगा दोस्तों तभी आप दुबारा फिर से आप पोट करवा सकते हो ऐसा नहीं है कि तुरंत न्यू सिम लिए और तुरंत से प पोट नहीं करवा सकते उसमें 90 दिन का टाइमिंग रहता है यह नियम ही है अब बात करते हैं दोस्तों एक और कन्फ्यूजन की जो की है कि अगर आपके नंबर में रीचार्ज खतम हो चुका है तो क्या आपने पोट करवा सकते हो अपने नंबर को तो ऐसा बिल्कुल भी नही जब आपके मोबाइल में पैसा होगा रीचार्ज होगा और ऐसा भी नहीं है कि पांच रुपे दस रुपे या बीस रुपे का रीचार्ज करके आप वो मैसेज भेज सकते हो ऐसा नहीं है आपको उसके लिए अनलिमिटेड पैक होना चाहिए जिसमें आप आउट गोइंग कि एसमेस कर सकते हो उसके लिए आपको दोस्तो जो आपका प्लान चल रहा है तभी आप कर सकते हो दोस्तों मतलब आपने रीचार्ज करवाया होगा 299 या 249 का तो वो 28 दिन का होता है तो दोस्तों आप 24-25 दिन चला लो और जब 3-4 दिन आपका लास्ट में बचा हुआ रह तभी आपका port होगा क्योंकि port करने के लिए एक message भेजा जाता है दोस्तों जो कि अभी हम दिखाते हैं आपको port वाला code मंगवाने के लिए दोस्तों आपके अपने phone में message को open कर लेना है open करने के बाद दोस्तों आपको 1900 मतलब 1900 पे message send करना है उसके बाद दोस्तों आपको यह दोस्तों आप उसी नंबर से उसी नंबर से आप send कर दीजेगा message को और जैसे ही send किजेगा message चला जागा यहाँ पे send कर देना है send करने के बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा wait करना है 1-2 मिनिट अब उधर से आपके नंबर पे यहाँ पे UPC code आएगा दोस्तों code आएगा तो उसी code से आपका जो port वाला process होता है दुकांदार आपका port कर देगा अब बात कर लेते हैं दोस्तों जैसा कि हमने पहले ही बताया था कि अगर आपकी sim में पहले से recharge है महीने वाला या 2 महीने या 3 महीने वाला तो अगर आपके phone में एक महीने वाला भी recharge है दोस्तों तो मेरा कि आप अपने फौन में 28 दिन का रिचारज है तो 24 दिन या 25 दिन हो जाए तो आप पोड का process करवाईए क्योंकि आप आज रिचारज करवाये और कल आप पोड कर वहते हो दोस्तों तो जो रिचारज करवाये है वह वापिस नहीं आता वो चला जाएगा तो इसलिए बोलते है कि जब आपका sim port होने के बाद चालू हो जाएगा तो आपका 24 घंटे message आना या फिर जाना बंद रहेगा मतलब कि आप अपने bank का OTP या फिर किसी तरह का OTP ये सब नहीं भेज पाओगे या फिर उधर से receive भी नहीं होगा ये security purpose के लिए होता है दोस्तों क्योंकि ये आफिक के लिए है मतलब अगर आपका sim किसी दूसरे से धोखा धड़ी से कोई चालू करवा लेता है और आपका bank का OTP ले लेता है तो आप तो लुट जाओगे बरवाद ऐसे भी नोगों कर रखा है और बरवाद हो जाओगे तो दोस्तों ये verify करने के लिए 24 गंटा आपके number पे incoming outgoing जो SMS होता है वो बंद रहता है तो आपको घबराना नहीं है 24 गंटे के बाद खुद से वो सारा normal हो जाता है और सबसे जरूरी दोस्तों सबसे अंतिम बात ये ध्यान रखना है कि आपके area में जिस भी company में आप port करवा जाओगे और फिर बाद में पता चलेगा कि दोस्तों मेरे फोन में मतलब मेरे एरिया में तो इसका network ही नहीं चल रहा है तो दोस्तों फिर तो आप और ही बरवाद हो जाओगे क्योंकि आप पहले से जो जीओ में थे अच्छा खासा चल रहा था net port करवाने के बाद वो भी लेपल नहीं चल पा रहा है तो दोस्तों आप ऐसे नेट पर चेक करते हो नेट वाला जानकारी 100% सही नहीं होता वहां पर कई सारे लोग बता रहे हैं कि आप अपने area सेलेक्ट करो वहां पर देखो कि 4G 5G activated बता रहा है कि नहीं हो सकता है दोस्तों वहां पर बता दे लेकि यह जो बीए सनल है उसका यहाँ पर टावर कैसा है नेटवर्क कैसा है क्योंकि पोर्ट करवाने के बाद आपके पास कोई option ही नहीं बचेगा फिर आपको new sim लेना पड़ेगा तो अगर आपके एरिया में नेटवर्क अच्छा है तभी पोर्ट करवाना है दोस्तों और आपक कैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों